हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल SUCCESS KENDRA में। दोस्तों, आज हम GI TAG यानी भौगोलिक संकेत जो विभिन्न उत्पादों को दिया जाता है उनके बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये video exam point of view से काफ़ी महत्वपूर्ण है। मैंने इस वीडियो में न केवल 2019 बल्कि 2018, 2017, 2016 इन सारे वर्षों के जितने भी उत्पाद हैं जिन्हें GI TAG दिया गया है उनको इस वीडियो में मैंने शामिल किया गया किया है। अभी हाल फिलहाल में कुछ परीक्षाओं में देखा गया है कि न केवल 2019 बल्कि पिछले वर्षों के भी जिन उत्पादों को GI TAG मिला है उन्हें पूछा जा रहा है, तो आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए पहले जानते हैं कि ये GI TAG होता क्या है। GI TAG किसी खास उत्पाद की गुणवत्ता और उसके अलग पहचान का सबूत है, जिससे किसी क्षेत्र विशेष के उत्पादों को एक खास पहचान मिलती है। या उसी उत्पाद को दिया जाता है जो विशेष भौगोलिक क्षेत्र में 10 वर्ष या उससे अधिक समय से निर्मित या उत्पादित किया जा रहा हो। पहला GI TAG 2004-5 में दार्जिलिंग की चाय को दिया गया था। तो ध्यान रखिएगा, पहला GI TAG किसे दिया गया था, तो दार्जिलिंग की चाय को। सबसे ज़्यादा GI TAG कर्नाटक के उत्पाद को दिया गया है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। सबसे ज़्यादा GI TAG किस राज्य के उत्पादों को दिया गया है, तो कर्नाटक के उत्पादों को दिया गया है। और GI TAG का स्लोगन क्या है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि GI TAG का स्लोगन है अतुल्य भारत की अमूल्य निधि, इंग्लिश में invaluable treasures of incredible India. दोस्तों, यहाँ मैंने सभी राज्यों के जो विशिष्ट उत्पाद हैं जिन्हें GI TAG दिया गया है उनको मैंने शामिल किया है। तो चलिए बारी-बारी से हम उन्हें देखते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, पहला राज्य हमारा केरल है। केरल का नीलांबर टीक, मरियूर गुड़, पयनार रोबस्टा कॉफ़ी, तिरूर पान का पत्ता, मुराल पेंटिंग और मालाबार पीपर। ये मुराल पेंटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा। अगला है तेलंगाना। तेलंगाना का वारंगल दरी, चेरियाल पेंटिंग और निर्मल पेंटिंग। ये चेरियाल पेंटिंग Ssc के सीएचएसएल एग्ज़ाम में इस वर्ष पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा, वारंगल दरी, चेरियाल पेंटिंग और निर्मल पेंटिंग ये तीनों तेलंगाना के हैं और ये महत्वपूर्ण है। कर्नाटक, कर्नाटक की सिरसी सुपारी, कुर्ग अरेबिका कॉफ़ी, कोल्हापुरी चप्पल, कुर्ग नारंगी, धारवाड़ पेठा और मैसूर सिल्क।
अगला है तमिलनाडु। तमिलनाडु का ईरोड हल्दी, Salem fabric, Kanchipuram silk, Thirubuvanam silk sari और पलानी पंचामृत। ये पलानी पंचामृत मुरुगन मंदिर जो कि तमिलनाडु में है वहाँ दिया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, ईरोड हल्दी काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आप खासकर ध्यान रखिएगा। अगला है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की वारली पेंटिंग, पुनेरी पगड़ी, पठानी साड़ी, कोल्हापुरी चप्पल, सांगली हल्दी और अल्फांसो आम। वारली पेंटिंग भी सी एच एस एल के एग्ज़ाम में पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा वारली पेंटिंग और पुनेरी पगड़ी ये दोनों काफ़ी महत्वपूर्ण है। मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का रतलामी सेव, कड़कनाथ मुर्गा, चंदेरी फैब्रिक। ये कड़कनाथ मुर्गा इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अगला है उड़ीसा। उड़ीसा का कंधमाल हल्दी, रसगुल्ला, पटचित्रा और बोमकाई साड़ी। ये पटचित्रा भी सी एच एस एल के एग्ज़ाम में पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा पटचित्रा और कंधमाल हल्दी। गुजरात। गुजरात का सनखेड़ा फर्नीचर, पिथौरा पेंटिंग, कच्छ काशीदारी और गिर केसर आम। जैसे कि आप नाम से ही स्पष्ट है, कच्छ और गिर, कच्छ काशीदारी और गिर केसर आम, ये नाम से ही स्पष्ट हो जा रहा है। तो ध्यान रखिएगा पिथौरा पेंटिंग और सनखेड़ा फर्नीचर भी गुजरात से हैं। अगला है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल का दार्जिलिंग चाय, रसगुल्ला, लक्ष्मण भोग आम, छः मुखौटा, गोविंद भोग चावल और हिमसागर आम। दार्जिलिंग चाय पहला GI TAG प्रदान किया गया था, इसे ध्यान रखिएगा। अगला है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश खुर्जा पोएट्री, काला नमक चावल, लखनऊ चिकनकारी, मलिहाबादी दशहरी आम। खुर्जा पोएट्री काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला है बिहार। बिहार की मधुबनी पेंटिंग काफ़ी फेमस है और ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। कतरनी चावल, सिलाव खाजा, मगही पान, जर्दालू आम और शाही लीची। अगर आप बिहार के किसी प्रतियोगिता परीक्षा की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको इन प्रोडक्ट के जगह का भी नाम याद रखना आवश्यक होगा। जैसे कि शाही लीची मुजफ्फरपुर से बिलोंग करता है, जर्दालू आम भागलपुर, मगही पान गया नालंदा, सिलाव खाजा नालंदा और कतरनी चावल मुंगेर भागलपुर। ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है, आपको सिर्फ प्रोडक्ट और राज्य के नाम याद रखने हैं। अगला है दोस्तों राजस्थान, माफ़ कीजिएगा, राजस्थान बीकानेरी भुजिया, मकराना मार्बल और मोलेला क्ले वर्क। ये बीकानेरी भुजिया काफ़ी फेमस है और मकराना मार्बल, मकराना एक जगह है राजस्थान में, वहाँ का ये मार्बल है। अगला है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में कांगड़ा पेंटिंग, काला जीरा, चुल्ली तेल, कांगड़ा चाय, चंबा रुमाल, किन्नौरी शॉल और कुल्लू शॉल। ये कांगड़ा पेंटिंग और काला जीरा काफ़ी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। काला पेंटिंग, काला जीरा, चुल्ली तेल, कांगड़ा चाय, चंबा रुमाल और किन्नौरी शॉल। अगला है असम। असम का मुगा सिल्क, जोहा चावल, बोकासोल चावल, तेजपुर लीची। ये मुगा सिल्क अभी Ssc का जो एमटीएस एग्ज़ाम हुआ था उसमें पूछा गया था कि मुगा सिल्क किस राज्य का एक उत्पाद है, तो यह असम का है। तेजपुर लीची और शाही लीची में आप कंफ्यूज मत होइएगा, शाही लीची बिहार का है और तेजपुर लीची असम का है। बोकासोल चावल एक विशेष प्रकार का चावल है जिसे पकाने की आवश्यकता नहीं होती है, इसे केवल पानी में भिगो के कुछ देर रख दीजिए और ये खाने लायक हो जाती है। तो ध्यान रखिएगा, मूंगा सिल्क, जोहा चावल, बोकासोल चावल और तेजपुर लीची। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में सभी राज्यों के जितने भी महत्वपूर्ण उत्पाद हैं जिन्हें GI TAG मिला है उन सबको मैंने इसमें लिस्टेड किया है। तो आपको अलग से कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको बार-बार वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं है। आप एक काम करिए, वीडियो को पॉज कर अपने नोटबुक में सबको नोट कर लीजिए ताकि वीडियो देखने में आपका बार-बार समय व्यर्थ ना हो। चलिए दोस्तों चलते हैं आगे। छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ जीरा फूल चावल, चंपा सिल्क साड़ी और बस्तर वुडन क्राफ्ट। ये जीरा फूल चावल महत्वपूर्ण है, आप ध्यान रखिएगा, जीरा फूल चावल छत्तीसगढ़। अगला है दोस्तों मिजोरम। मिजोरम काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट हैं वहाँ के कल्चर, वहाँ के फोक म्यूज़िक, फोक डांस, जनजाति, ये सारे महत्वपूर्ण हैं। और टीसीएस द्वारा जितने भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जा रहे हैं उसमें नॉर्थ ईस्ट के स्टेट पर ज़्यादा फोकस किया गया है। तो आप ध्यान रखिएगा, मिजोरम, टाबलो पुहान फैब्रिक और पेंचोई शॉल दोनों इम्पोर्टेंट है, आप इसे याद रखिएगा। अगला है त्रिपुरा। त्रिपुरा का रानी अनानास, जिसे हम क्वीन पाइनएप्पल भी कहते हैं। ये रानी अनानास त्रिपुरा का राजकीय फल है और इसे GI TAG भी प्रदान किया गया है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, त्रिपुरा रानी अनानास। तो दोस्तों ये रहे राज्यों के सारे महत्वपूर्ण उत्पाद जिन्हें GI TAG प्रदान किए गए हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो ये कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए और जी तोड़ मेहनत कीजिए। Thanks for watching video. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.